नमस्कार दोस्तों, हिंदी साहित्य वार्ता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net की हम तैयारियां कर रहे हैं और आज हम पढ़ रहे हैं आदिकाल, इसके अंतर्गत आने वाला जैन साहित्य और उनके प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाएं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जैन साहित्य के बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल कर लेते हैं। तो जो जैन साधुओं ने अपने मत का प्रचार हिंदी कविता के माध्यम से पश्चिमी क्षेत्र में किया। देखिए दोस्तों कि जो जैन साधु थे उन्होंने अपना मत का प्रचार कविता के माध्यम से किया और कहाँ से किया, पश्चिमी क्षेत्रों से किया। जबकि अगर हम सिद्धों के बारे में पढ़ेंगे तो सिद्धों ने अपना जो मत का प्रचार था, है ना, अपने धर्म का जो उन्होंने प्रचार किया वो कहाँ पर किया था उन्होंने, वो किया था उन्होंने पूर्व के भागों में या पूर्वी क्षेत्रों में, ठीक है। लेकिन जो जैन थे उन्होंने किया पश्चिमी क्षेत्र में। इस इनकी जो रचना शैली में क्या थी, विभिन्नता है, परंतु जैन साधु रास को प्रभावशाली रचना शैली मानते हैं। देखिए इससे क्या अभिप्राय है, रचना शैली में विभिन्नता मतलब ये जो जैन थे इन्होंने क्या किया, जैन साहित्य के जो कवियों ने उनकी रचनाएं विभिन्न शैलियों में मिलती हैं। देखिए कैसी कैसी शैलियों में, जैसे आचार, रास, फागु, चरित इत्यादि। तो ये शैलियां इन्होंने अपनाई हैं, लेकिन सबसे अधिक और प्रभावशाली जिसको लोकप्रिय भी हम कह सकते हैं वो शैली कौन सी मानी है इन्होंने, रास को माना है। ठीक है दोस्तों, तो कई बार एग्जाम में इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि जो जैन साधु थे वो किस शैली को जो है प्रभावशाली या लोकप्रिय मानते हैं, तो वो है रास शैली। ठीक है दोस्तों, अब हम देख लेते हैं कि रास का अर्थ क्या होता है। तो रास का अर्थ होता है देखिए नृत्य या क्रीड़ा, ठीक है, नृत्य या क्रीड़ा। तो लोक जीवन में इस शब्द का अर्थ श्री कृष्ण की लीलाओं के लिए रूढ़ हो गया था। तो किसके लिए रूढ़ हो गया था ये, फिर श्री कृष्ण की जो लीलाएं, जैसे आज के डेट में हम बोलते हैं ना कि रास लीला, ठीक है, श्री कृष्ण की, तो वो किसके लिए हो गया था रूढ़, उसकी लीलाओं के लिए रास। ठीक है, तो वर्तमान में भी इसका यही स्वरूप हमें मिलता है कि जो रास है वो कृष्ण की लीलाओं के लिए ही मिलता है। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें जो भरत मुनि थे उन्होंने इसके लिए क्या नाम दिया था, उन्होंने नाम दिया इसको क्रीडनीयक का, क्रीडनीयक ये नाम दिया था उसने, किसने, भरत मुनि ने। तो भरत मुनि कब थे, तीसरी शताब्दी में विद्यमान थे। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए, रास में जैन तीर्थकरों के जीवन चरित्र तथा वैष्णव अवतारों की कथाएं पद्यबद्ध की गई हैं। तो इसमें जो जैन तीर्थकर थे उनकी चरित्र चित्रण और वैष्णव अवतारों का वर्णन मिलता है उसमें। ठीक है, रास काव्य का हिंदी में प्रवर्तन भरतेश्वर, भरतेश्वर होगा ये, ठीक है, भरतेश्वर बाहुबली रास से माना जाता है। तो कहां से माना जाता है, देखिए भरतेश्वर बाहुबली रास से। तो भरतेश्वर बाहुबली रास की रचना किसने की थी, इसकी रचना की थी शालिभद्र सूरी ने। और शालिभद्र सूरी को जो पहला कवि किसने माना है हिंदी का, वो माना है गणपति चंद्र गुप्त जी ने। ठीक है दोस्तों, तो ये भी है, देखिए इस रचना को भरतेश्वर बाहुबली रास को ही जब माना जाता है कि रास काव्य का प्रवर्तन जो है हिंदी में कहाँ से हुआ, इसी रचना से हुआ है। अपभ्रंश के जो दूसरे कवि पुष्पदंत थे, ठीक है, वो क्या थे? शैव थे और बाद में ये जैन हो गए थे। क्या हो गए थे ये? बाद में जैन हो गए थे और इसलिए यहाँ पर इनका थोड़ा सा वर्णन हम कर रहे हैं। और इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं। वो कौन कौन सी रचनाएं हैं वो हम पढ़ेंगे जब हम अपभ्रंश साहित्य के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि अपभ्रंश की बात आ रही है तो वहाँ पर हम संदेश रासक को भी पढ़ेंगे और अन्य जो रचनाएं हैं अपभ्रंश की उनके बारे में भी हम देखेंगे। उसके लिए हम एक और लेक्चर अपना तैयार करेंगे अच्छे से, वहाँ पर हम देखेंगे कि अपभ्रंश के कौन कौन से प्रमुख कवि हैं। तो चलिए दोस्तों, ये हो गया जैन साहित्य के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं जैन साहित्य जो रचनाएं रची गई उसमें और कौन कौन से उसके रचनाकार हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों श्रावकाचार। तो श्रावकाचार के बारे में हमने पहले भी पढ़ लिया था जब हम पढ़ रहे थे किसके बारे में, जब हमने पढ़ा था हिंदी की प्रथम रचना और हिंदी के प्रथम रचनाकार के बारे में या कवि के बारे में, तो उस वक्त जिक्र हुआ था श्रावकाचार का। तो चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं कि श्रावकाचार क्या है। इसके रचनाकार प्रसिद्ध जैन आचार्य देवसेन थे और इसका जो रचनाकाल है वो 933 ईस्वी है। तो बहुत बार एग्जाम में ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि श्रावकाचार किसकी रचना है और इसका रचनाकाल क्या है। ठीक है दोस्तों, तो इसको थोड़ा सा आपने याद रख लेना है। तो श्रावकाचार को हिंदी की प्रथम रचना माना जाता है, ये हमने पहले भी पढ़ लिया था। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा देखिए किसने माना था इसको, ये माना था डॉक्टर नगेंद्र ने। ठीक है, तो डॉक्टर नगेंद्र क्या मानते हैं इसको कि जो देवसेन कृत श्रावकाचार है वो क्या है, हिंदी की प्रथम रचना है। और इस ग्रंथ में श्रावक धर्म का प्रतिपादन जो कितने दोहों में किया गया है वो 250 दोहों में या 250 दोहों में इसमें श्रावक धर्म का प्रतिपादन किया गया है। तो ये थी दोस्तों श्रावकाचार के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि इसके रचनाकार कौन है, रचना वर्ष को क्या है और किसने इसको प्रथम रचना माना है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए जो दूसरी रचना आती है, यहां से हम मानते हैं कि जो रास सही तरीके से कहां से शुरू हुआ, यहां से रास परंपरा का काव्य। ठीक है, इसके जो रचनाकार हैं देखिए उपदेश रसायन रास, ये इसकी पहली जो रचना है उपदेश रसायन रास। तो इसके जो रचनाकार हैं वो हैं जिनदत्त सूरी और इन्होंने इसका रचना वर्ष क्या माना है, 1114 ईस्वी माना जाता है उपदेश रसायन रास का रचना वर्ष। इसे जैन रास काव्य परंपरा का प्रथम ग्रंथ माना जाता है। ठीक है, उपदेश रसायन रास 80 पद्यों का नृत्य गीत रासलीला काव्य है। देखिए जो जैन रास काव्य परंपरा का प्रथम ग्रंथ किसे माना जाता है, उपदेश रसायन रास को। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज है, इसको भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो जैन रास काव्य परंपरा का प्रथम ग्रंथ किसे माना जाता है, तो वो उपदेश रसायन रास को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होना जरूरी है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं अगली रचना। तो अगली जो रचना है वो है भरतेश्वर बाहुबली रास। इसके बारे में हमने थोड़ी सी जानकारी पहले दे दी थी आपको कि क्या क्या है ये। इसकी रचना जैसे मैंने बताया कि ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में हुई, शालिभद्र सूरी ने की। ठीक है, और देखिए ये चीज महत्वपूर्ण है कि मुनिजिन विजय, डॉक्टर दशरथ ओझा और डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त इसे हिंदी जैन परंपरा का आदि काव्य मानते हैं। देखिए कई बार एग्जाम में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि कौन सा कवि इन्हें किसको, भरतेश्वर बाहुबली रास को आदि काव्य नहीं मानते हिंदी जैन परंपरा का। तो तीन नाम ये दिए हो सकते हैं, एक नाम एक्स्ट्रा जोड़ दिया जा सकता है। तो ये तीनों नाम याद होना बहुत जरूरी है कि हिंदी जैन परंपरा का आदि काव्य किसने माना है भरतेश्वर बाहुबली रास को, मुनिजिन विजय, डॉक्टर दशरथ ओझा और डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने। क्लियर है दोस्तों। अगला देखिए, 205 छंदों में रचित इस खंड काव्य का संपादन मुनिजिन विजय ने किया। तो कितने इसमें छंद हैं, 205 इसमें छंद हैं और इसका संपादन किसने किया था, मुनिजिन विजय ने। हिंसा और वीरता के बाद विरक्ति और मोक्ष के भाव प्रतिपादित करना कवि का मुख्य लक्ष्य रहा है। देखिए कैसे इस कहानी में भरतेश्वर बाहुबली रास में देखिए क्या होता है कि इसमें भरत और जो बाहुबली होते हैं वो दो भाई होते हैं, ठीक है। एक को जो है अयोध्या का राजपाट दे दिया जाता है और दूसरे को कहाँ का दिया जाता है, उसको तक्षशिला का राज्य मिलता है। और ये दोनों राज्य जो है इनके पराक्रम का चित्रण करता है इसमें साहित्यकार, है ना। और जब युद्ध होता है तो उसमें हिंसा, स्वाभाविक सी बात है कि उसमें हिंसा होगी, और जब हिंसा होती है तो ऐसा होता है कि ये दोनों, इन दोनों को क्या हो जाती है, उससे एक तरीके से विरक्ति हो जाती है। इन दोनों राजाओं का वो क्या करता है, पहले उनकी वीरता का वर्णन करता है, फिर उसके बाद क्या आता है उसमें कि विरक्ति हो जाती है उनको उस चीज़ से, है ना। और उसके बाद वो मोक्ष के प्रति क्या हो जाते हैं, मोक्ष के प्रति जो है वो झुकाव हो जाता है उनका, ठीक है। तो कवि का लक्ष्य भी यही रहा है अपने काव्य में, और ये इस काव्य की क्या है, एक तरीके से विशेषता मानी जाती है, ठीक है दोस्तों। तो ये है भरतेश्वर बाहुबली रास के बारे में थोड़ी सी जानकारी। आगे हम देख लेते हैं कि अन्य जो रचनाएं हैं, देखिए चंदनबाला रास। तो जो चंदनबाला रास है दोस्तों, इसके जो रचनाकार हैं वो हैं आसगु, और इसका जो रचनाकार है 1200, हालांकि यहाँ पर 1280 हो गया है, आप इसको ठीक कर लीजिएगा कि ये 1200 है, 1280 नहीं होगा, 1200 है ये, है ना। तो इसका जो रचना काल है देखिए वो 1200 के लगभग माना जाता है, 1200 के लगभग, ठीक है। और ये 35 छंदों का एक लघु खंड काव्य है। देखिए इसमें 35 छंद है और ये लघु खंड काव्य है। तो अगली जो इस, इस काव्य रचना के बारे में जो महत्वपूर्ण बात है देखिए वो है करुण रस की गंभीर व्यंजना। देखिए करुण रस इसमें क्यों है, इसकी जो कहानी है वो है चंपा नगरी के राजा जो दधिवाहन था उसकी पुत्री की यह कहानी है दोस्तों, जिसका नाम है चंदनबाला, ठीक है। वो क्या होता है कि एक बार जो कौशाम्बी के राजा थे वहां का जो सेनापति है, कौशाम्बी का राजा उस वक्त माना जाता है कि जो राजा शतानीक थे, ठीक है, उसका जो सेनापति होता है वो क्या कर देता है कि उसको उसका अपहरण कर लेता है। किसका? चंदनबाला का। जब वो उसका अपहरण कर लेता है तो वो एक सेठ को उसको बेच देता है। अब सेठ की पत्नी क्या करती है कि उसके साथ बहुत सारे अत्याचार करती है, उसको कष्ट और दुख पहुंचाती है। जब वो उसको कष्ट और दुख पहुंचाती है, देखिए यहां से हमें क्या पता चल रहा है कि अगर किसी को कष्ट है, दुख है, तो हमारे मन में उसके लिए दया भाव जागृत हो रहा है ना। तो करुण रस का से क्या मतलब है कि दया है ना, तो इसलिए इसको कहा गया कि ये करुण रस की गंभीर व्यंजना करने वाला क्या है, काव्य है। फिर उसके बाद क्या होता है कि अंत में वो महावीर से दीक्षा लेकर मोक्ष को प्राप्त करती है। ठीक है, तो ये कहानी है, है ना, जो करुण रस यहां से हमें स्पष्ट झलकता है कि उसमें करुण रस का क्या है, अभिव्यंजना हुई है। तो ये था चंदन वाला रास। अब हम देख लेते हैं स्थूलीभद्र रास। तो दोस्तों इसके बारे में कोई ज्यादा जानकारी नहीं मिलती है, सिर्फ इतना सही है कि इसके रचनाकार जिन धर्म सूरी हैं और रचना वर्ष इसका 1209 ईस्वी माना जाता है। अब आगे देखिए रेवंतगिरी रास। तो जो रेवंतगिरी रास है दोस्तों, इसके जो रचनाकार हैं विजयसेन सूरी और इसका जो रचना वर्ष माना जाता है वो है 1231। ठीक है दोस्तों, इस ग्रंथ में जैन तीर्थ रेवंतगिरी व नेमिनाथ की प्रतिमा का वर्णन मिलता है। देखिए किस चीज का वर्णन मिलता है इसमें, कई बार इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि किस ग्रंथ में रेवंतगिरी और नेमिनाथ की प्रतिमा का वर्णन मिलता है। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा रेवंतगिरी रास। ठीक है, ये चार कड़वकों में विभक्त है। तो कितने कड़वकों में विभक्त है ये? चार कड़वकों में। अगला है देखिए कि इसका जो रास काव्य परंपरा की जो अगली रचना है वो है नेमिनाथ रास। इसकी रचना सुमति गणी ने 1213 ईस्वी में की थी। तो इसकी रचना कब हुई थी? 1213 ईस्वी में। ठीक है ना। इस ग्रंथ में नेमिनाथ का चरित्र चित्रण किया गया है। यह ग्रंथ अट्ठावन छंदों में रचित है। तो देखिए कब हुई इसकी रचना? 1213 ईस्वी में रचना हुई थी और नेमिनाथ का चरित्र चित्रण इसमें किया गया है। ठीक है, तो इसके नाम से ही पता चल रहा है नेमिनाथ रास, तो स्वाभाविक सी बात है कि इसमें इसमें उनके ही चरित्र की बात कही गई होगी। और अट्ठावन इसमें क्या है, छंद हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम देख लेते हैं जो अन्य जैन रचनाकार थे और उनकी रचनाएं थी। तो जो सबसे पहला नाम आता है देखिए प्रमुख नाम, कई बार एग्जाम में इस यहां से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि जो सोमप्रभ सूरी थे, ठीक है, तो ये हैं अन्य जैन रचनाकार। ठीक है, तो इनकी जो रचना है देखिए वो थी कुमारपाल प्रतिबोध, और ये भी कब रची गई? ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में। और कैसी रचना है ये? गद्य और पद्यमय संस्कृत प्राकृत काव्य है। तो गद्य और पद्यमय संस्कृत प्राकृत काव्य है ये, संस्कृत और प्राकृत भाषा का इसमें क्या है, मिश्रण है। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है देखिए, इसमें समय समय पर हेमचंद्र द्वारा कुमारपाल को अनेक प्रकार के उपदेश दिए जाने की कथाएं हैं। तो ये चीज भी आपने याद रखनी है कि इसमें क्या है, हेमचंद्र द्वारा कुमारपाल को अनेक प्रकार के उपदेश दिए जाते हैं इसमें। ठीक है, तो ये था दोस्तों सोमप्रभ सूरी से संबंधित कुछ एक जानकारी थोड़ी सी। कुमारपाल प्रतिबोध उनकी रचना है और रचना वर्ष उनका ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी है। ठीक है, और दूसरे हैं देखिए विनयचंद्र सूरी, तो इनकी रचना का नाम है नेमिनाथ चौपई, और चौपाई छंद में बारहमासा का वर्णन नेमिनाथ चौपई से ही माना जाता है। ठीक है, तो ये दो जो महत्वपूर्ण और अन्य जैन रचनाकार हैं ये थे। अब हम देख लेते हैं कि जैसे अभी तक हमने रास काव्य परंपरा के बारे में पढ़ा, इसके अलावा जब हम शुरुआत में थे अपने इस लेक्चर की तो वहां पर हमने पढ़ा कि अलग-अलग शैलियों को उन्होंने क्या माना, शैलियों को उन का प्रयोग मिलता है किसमें, जो जैन साधु थे उनके साहित्य में। लेकिन जो प्रमुख थे वो थी आपकी रास, और इसके साथ ही साथ जो फागु काव्य परंपरा है वो भी जैन कवियों की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए फा, फागु काव्य में कौन कौन सी चीज़ें हैं या कौन कौन से उनके जो प्रमुख हम कह सकते हैं कि ग्रंथ हैं या रचनाएं हैं। तो इसमें आता है जिनचंद सूरी द्वारा जो रचित रचना है, देखिए जिनचंद सूरी फागु, तो इसके नाम से ये आप इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। तो फागु का अर्थ होता है जो बसंत ऋतु में गाया जाने वाला जो फाग होता है, है ना, उसको क्या कहा जाता है, फागु नाम दिया गया है। ठीक है, अगली जो रचना है दोस्तों वो है राजशेखर सूरी की, जिसका नाम है श्री नेमिनाथ फागु। ठीक है, श्री नेमिनाथ फागु, और इसकी रचना हुई है 1350 ईस्वी में। ठीक है, कब हुई इसकी रचना? 1350 ईस्वी में। और इसमें नेमिनाथ एवं राजुल के विवाह की घटना का चित्रण है। ठीक है, तो किसकी रचना घटना का चित्रण है इसमें? नेमिनाथ और राजुल के विवाह की। और यह काव्य 27 छंदों में निबद्ध है। तो कितने छंद है इसमें? 27 छंद हैं। तो ये था दोस्तों आपका जैन साहित्य। हमने कोशिश की पूरे के पूरे साहि-, जैन साहित्य को आज कवर करने की। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। शुक्रिया, जय हिंद।